Hello friends, welcome back to the tech SabKuch channel. Guys, अगर आप भी अपने पीसी, लैपटॉप, मोबाइल या टैबलेट के लिए कोई भी मिनी कीबोर्ड सर्च कर रहे हैं तो ये Logitech K380 keyboard अभी तक लीजेंड कीबोर्ड है, जिसमें कि आप एक ही साथ में सभी डिवाइस में इजीली स्विच कर सकते हैं। इस कीबोर्ड को यूज करते हुए मुझे पर्सनली वन ईयर से भी ज़्यादा हो गया है। तो क्या कुछ फीचर इस कीबोर्ड में मिलते हैं, सब कुछ इस वीडियो में मैं आप लोगों को डिटेल में बताने वाला हूँ, इसलिए वीडियो काफी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो को एंड तक जरूर से देखें और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। गाइस, अगर इस कीबोर्ड के बॉक्स पैकिंग की बात की जाए तो इसका बॉक्स एक्चुअली में काफी पुराना और गंदा हो गया है, तो उसको प्लीज आप इग्नोर कर देना। इसके बॉक्स में हमें ऊपर की ओर logitech की ब्रांडिंग देखने को मिलती है और इसको आप Windows, Mac, Chrome OS, Android, iOS, TV वगैरह के साथ में इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। वहीं इस कीबोर्ड को एक साथ में तीन डिवाइस में कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि आप अपने फोन, टैबलेट और पीसी में यूज कर सकते हैं। और इसके बॉटम साइड में इसकी वारंटी और कुछ प्रोडक्ट डिटेल भी दी गई है। बॉक्स ओपन करते ही हमें एक यूजर मैनुअल और कीबोर्ड मिलती है। इसके अलावा इसके बॉक्स में इतना कुछ खास नहीं मिलता। अगर बात करें इसके कीबोर्ड के ओवरव्यू की तो इसके फ्रंट में हमें logitech का लोगो मिलता है और ये डार्क ग्रे कलर में हमने लिया था। इसके अलावा इसमें ब्लू, व्हाइट और पिंक कलर भी मिल जाते हैं। इसके लेफ्ट साइड में पावर ऑन ऑफ बटन मिलता है, साथ में एक एलईडी इंडिकेटर भी दिया गया है। अगर इसके बैक साइड की बात करें तो ये कीबोर्ड यूज करते हुए मुझे काफी टाइम हो गया है, इसलिए थोड़ा सा गंदा भी हो गया है। इस कीबोर्ड के चारों कॉर्नर पर काफी अच्छी रबड़ ग्रिप मिल जाती है, जिससे कि ये कीबोर्ड टाइपिंग करते हुए स्टेबल रहता है। वहीं ये कीबोर्ड सिर्फ दो ट्रिपल ए बैटरी से चलता है, जो कि काफी बढ़िया बैकअप दे देती है। अगर आप एक नॉर्मल यूजर हैं तो ये ट्रिपल ए बैटरी कम से कम छः से आठ महीने का बैटरी बैकअप आपको दे देगी। और अगर आप डेली कीबोर्ड को छः से आठ घंटे यूज करते हैं तो ये इजीली दो से तीन महीने का बैटरी बैकअप दे देगी, जो कि मुझे काफ़ी पर्सनली पसंद है। वहीं logitech के सभी प्रोडक्ट काफ़ी अच्छी बैटरी बैकअप देते हैं। अगर इस कीबोर्ड के सबसे हाईलाइट फीचर की बात की जाए तो इसमें हमें तीन येलो कलर के बटन मिल जाते हैं इसके टॉप पर, जिसमें कि आप एक नंबर को दबाकर रखने पर ये पेयरिंग मोड में आ जाता है और आप ब्लूटूथ के जरिए अपने लैपटॉप या पीसी से कनेक्ट कर सकते हैं। वहीं सेकंड येलो बटन से आप इसको अपने स्मार्टफोन पर भी कनेक्ट कर सकते हैं। मैं इस कीबोर्ड को अपने macbook, विंडोज, लैपटॉप और स्मार्टफोन से कनेक्ट करके रखता हूं और इसी के साथ में मैं यूज़ करता हूं logitech माउस, जिसमें कि यही सेम फीचर मिल जाते हैं। तो मुझे किसी भी लैपटॉप पर काम करने के लिए कीबोर्ड माउस को चेंज नहीं करना पड़ता, बस बटन दबाते ही ये दूसरे ओएस पर स्विच हो जाते हैं। और ये कीबोर्ड macbook और विंडोज दोनों ऑपरेटिंग सिस्टम पर काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करते हैं। इसके अलावा इसमें हमें शॉर्टकट कीज भी मिल जाती हैं, जैसे कि होम बटन, मीडिया कंट्रोल वगैरह। वहीं logitech ऐप के जरिए आप इन कीज को कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है, जिससे कि आपका काफ़ी टाइम सेव हो जाता है। अगर इस कीबोर्ड के कीज़ की बात की जाए तो ये राउंडेड कीज़ हैं और सॉफ्ट साउंड इनमें आता है। तो अगर आप अभी तक स्क्वायर कीज़ वाला कीबोर्ड यूज़ कर रहे थे तो इन पर स्विच करने में थोड़ा सा टाइम आपको जरूर से लग सकता है, बट एक बार जब आपको उनकी हैबिट हो जाएगी तो एक काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस आपको देगी। वहीं इस कीबोर्ड पर मेरा टाइपिंग एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है, बट इसके अप डाउन एरोस की थोड़ा सा प्रॉब्लम अभी भी होती है क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा स्मॉल है। इसके अलावा ये कीबोर्ड काफ़ी ज़्यादा स्लिम है, जितना कि आपका स्मार्टफोन होता है। वहीं इसके साइज की बात की जाए तो इसका साइज भी काफ़ी ज़्यादा कॉम्पैक्ट है। अगर कंपेयर करें रेगुलर स्मार्टफोन से तो आप देख ही सकते हैं कि ये काफ़ी ज़्यादा स्मॉल है। तो अगर आप इस कीबोर्ड को कैरी करना चाहते हैं तो ये आपके किसी भी बैकपैक में आराम से फिट हो जाएगा। वहीं अगर आप मेरी तरह मल्टीपल डिवाइसेस को यूज़ करते हैं तो ये काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा। इस कीबोर्ड को आप जरूर से ले सकते हैं। मैंने जब इस कीबोर्ड को परचेज किया था तो इसकी प्राइस 2000 से भी कम थी, बट अब इस कीबोर्ड की प्राइस काफ़ी ज़्यादा हो गई है। तो अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं तो इसका Best Buy Link मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बाकी आपका कोई सवाल और सुझाव तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना। मैं मिलता हूँ आपसे एक और ऐसे नई वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.